आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फ़ोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि लिनियस ने जो क्लासिफिकेशन का सिस्टम दिया था, उसमें प्लांट्स को इन्होंने कितनी क्लासेस में डिवाइड किया था। तो यहाँ पर क्लासिफिकेशन की जब हम बात करते हैं, हमें मालूम है कि शुरू से प्लांट किंगडम को डिफरेंट टेक्सोनॉमिकल ग्रुप्स में क्लासिफाई करने की हम कई कोशिशें कर चुके हैं, लेकिन इसमें सबसे पहले मिस्टेक हम ये करते थे कि हम सिर्फ़ एक्सटर्नल फीचर्स को, या हम जिन्हें कह सकते हैं सुपरफिशियल मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स को बस ऑब्जर्व करते थे। जैसे कि हम बस बॉडी टाइप देख लें प्लांट का, या फिर उसके लीव्स का शेप, साइज़, कलर, ये सब ऑब्जर्व करें। तो अगर सिर्फ़ वेजिटेटिव चीज़ों को हम कंसिडर करेंगे, वेजिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स को, तो ये भी सही नहीं होगा। और अगर सिर्फ़ रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर्स को कंसिडर कर रहे हैं, जैसा कि यहाँ पर लिनियस ने भी किया था, तो भी क्लासिफिकेशन सही नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ़ कुछ बेसिक सुपरफिशियल मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स के बेसिस पे क्लासिफिकेशन करने की हम कोशिश अगर करें तो इसको आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन का नाम दिया जाता है। और ये सही क्लासिफिकेशन का तरीका नहीं होता, क्योंकि ऐसा करने पे कई सारे क्लोजली रिलेटेड ग्रुप्स प्लांट्स के अलग अलग हो सकते हैं। जबकि दूसरा हमने क्या देखा, ऑल्टरनेटिव होता है हमारे पास कि सुपरफिशियल मॉर्फोलॉजी देखने के बजाय या सिर्फ़ एक्सटर्नल फीचर्स देखने के बजाय हम कुछ इंटरनल फीचर्स को भी देखें। और ऐसे में ये भी ज़रूरी है कि वेजिटेटिव कैरेक्टर्स से ज़्यादा इंपॉर्टेंस रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर्स को दी जाए, क्योंकि वेजिटेटिव कैरेक्टर्स तो एनवायरमेंटल फैक्टर्स के बेसिस पे भी बदल जाते हैं, लेकिन रिप्रोडक्टिव फैक्टर्स फेयरली कांस्टेंट रहते हैं। तो यहाँ पर इंटरनल फीचर्स को भी अगर हम देखें, कौन से कौन से इंटरनल फीचर्स, जो भी बायोकेमिकल्स प्रेजेंट हैं किसी प्लांट के सेल्स के अंदर, तो उसकी फाइटोकेमिस्ट्री को हम देख सकते हैं। फिर इसका अल्ट्रास्ट्रक्चर, इसकी एनाटॉमी और एम्ब्रियोलॉजी यानी एम्ब्रियो की डेवलपमेंट कैसे हुई, इन सबको अगर हम कंसिडर करें और इक्वल वेटेज डिफरेंट टाइप्स के कैरेक्टर्स को दें, तो हमें एक नेचुरल सिस्टम मिलता है क्लासिफिकेशन का। लेकिन लिनियस ने यहाँ पर क्या किया था, आर्टिफिशियल सिस्टम के बेसिस पर ही ये चल रहे थे, क्योंकि प्लांट्स की क्लासिफिकेशन उन्होंने किसे कंसिडर करके दी, एक पर्टिकुलर रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर को देखा और सिर्फ़ एंड्रोशियम के बेसिस पे। एंड्रोशियम क्या होता है, हमें मालूम है कि फ्लावरिंग प्लांट्स में जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का यूनिट होता है उसको फ्लावर कहते हैं, और इसमें चार वर्ल्स हमें मिलते हैं, यानी चार रिंग्स के फॉर्म में इसके सभी ऑर्गन्स अरेंज्ड होते हैं। तो एंड्रोशियम यहाँ पर एक ऐसा वर्ल होता है इसका जिसमें हमें इसके मेल सेक्स ऑर्गन्स या स्टेमन्स मिलेंगे। तो इन स्टेमन्स को देखकर, इनका स्ट्रक्चर और नंबर देखकर उन्होंने क्लासेस में डिवाइड कर दिया फ्लावरिंग प्लांट्स को, और टोटल 24 क्लासेस उन्होंने यहाँ पर बनाई थी। तो ऑप्शन डी यहाँ सही हो जाएगा। लिनियस ने 24 क्लासेस में फ्लावरिंग प्लांट्स को डिवाइड किया था इनके एंड्रोशियम के स्ट्रक्चर को देखते हुए, लेकिन क्योंकि ये आर्टिफिशियल तरीका हो गया क्लासिफिकेशन का, इसीलिए आज इसको नहीं माना जाता है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक। दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।